वेलकम तो न्यू लेस्टन इस लेस्टन में आपसे बात करूँगा अबाउट यू टीम बिल्डर्स या फिर आप उसे कह सकते हो कैमपें यू आरल बिल्डर देखो जबी भी आप गूगल एड्स रन करते हो और जैसा कि आपको याद है कि हमने स्टार्टिंग में क्या क्या ट्रहुता वाल गूगल एड्स और हमने अपने फोने उटीं को अंदर देख सकती है इसके अलावा अगर आप यहाँ गूगल एड्स का आपको और आपसمن हो जो बही आ all traffic के अंदर, source medium देखोगे, तो आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा traffic कहां से आया है, क्या वो facebook से आया है, या वो google ads से आया है, या वो किसी और network से आया है, तो वो सारा आप यहां पे breakup देख सकते हो, अब देखो, होता क्या है, कि बहुत बार google analytics जो है, वो traffic का source, बड़े सा सारे reasons की वजह से, सही से पता नहीं कर पाता, right, google analytics को पता नहीं चल पाता, कि भईया ये जो traffic आ रहा है, वो exactly आ कहां से रहा है, तो होता क्या है, कि कई बार google analytics, अगर कोई traffic आ रहा है न, email से, तो उसे google analytics बोल देगा, कि ये traffic आया है, direct, या suppose करो कोई traffic आ रहा है, facebook से, तो google analytics उसे बोल देगा, कि भईया, ये traffic आ रहा है, direct, मतलब किसी ने सीधे आपके website, सीधे chrome पे, आपकिसी भी browser पे, आपका website का नाम लिखा, direct आ रहा है, तो कई बार ये रहती है, दिक्कते हैं, कि वो traffic का source, तही से नहीं बताता, ऐसा google ads के साथ भी हो सकता है, अगर आप google ads रन कर हो, traffic आप google ads से भेज रहे हो, बट कई बार, ये जो source और medium section है, यहां आपको पता नहीं चलेगा, कि traffic आ कहां से रहा है, तो ऐसे situation में, हम क्या use करते हैं, हम use करते हैं, campaign URL builder, ठीक है, campaign URL builder, अब जबी भी आप campaign URL builder, यूज करते हो, तो होता क्या है, जो आपका URL है, उसके end में, कुछ चीज़े लग जाती है, source, medium, कुछ अलग-अलग चीज़े लग जाती है, जिसकी वज़ा से, google analytics को, ये पता चल जाता है, कि traffic आ कहां से रहा, समझे बात को, तो ये है आपका campaign URL builder, अब ये campaign URL builder, पता कैसे use कर सकते हो, तो देखो, तो अभी देखो, मैं एक demo account में हूँ, आपका ये google का demo account है, google shop का demo account है, तो हम इस account में देखेंगे, कि traffic कहां कहां से आ रहा है, कैसे हम इसमें URL builder यूज़ कर सकते हैं, तो देखो, सबसे पहले आपको काम क्या करना है, कि आपको अपने उस website का URL लिखना है, जहां पे आप traffic भेजना चाते हो, ठीक है, तो आप जिस URL पे भी traffic भेजना चाते हो, सबसे पहले आपको वो URL लिखना है, तो सपोज मैं यहां पे लिखता हूँ, thinkandthrive.in slash wordp, ठीक है, सपोज इस URL में मुझे traffic भेजना है, तो यह मेरा हो गया website URL, यह मेरे से पूछ रहा है, source, कि आप traffic कहां से भेज रहे हो, क्या आप Facebook से भेज रहे हो, क्या आप Google से भेज रहे हो, क्या आप email से भेज रहे हो, कहां से traffic भेज रहे हो, हना, तो अब जहां से traffic भेज रहे हो, वो लिखोगे, तो सपोज मैं भेज रहा हूँ, Google से, तो मैं लिखूंगा Google, ठीक है, अब एक चीज़ आपको ध्यान रखना है, यहाँ Google मैंने all small में लिखा है, all small, तो आपको जभी भी आप URL builder यूज करोगे, तो make sure कि जो आपका source है, जो medium है, जो जो चीज हैं, वो consistent है, मतलब ऐसा हम नहीं कर सकते, कि इस वाले URL के लिए मैं source रख रहा हूँ, Google small में, और किसी और URL के लिए मैंने source रख दिया, Google caps में, तो फिर होगा क्या, Google analytics में दोनों चीज़ अलग-अलग नज़र आएंगी, तो आपको make sure करना है, कि आप source रख रहे हो, same, all caps रखो, यह all small रखो, आप change मत करो, then हम लखेंगे campaign medium, ठीक है, अब traffic तो Google से आ रहा है, बट क्या medium है, क्या यह display add है, क्या यह search add है, क्या है, कहां से यूट्यूब add है, तो उसे हमारा search add है, तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा, search add, right, तो campaign source क्या हो गया, Google, और campaign medium क्या हो गय then campaign name, अब हो सकते हैं, आप multiple campaign run कर रहे हो, तो कौन से campaign से traffic आ रहा है, तो आपको उस campaign का नाम लिखना है, ठीक है, तो suppose मैं Delhi में campaign run कर रहा हूं, और 18 से 24 वालों को run कर रहा हूं, तो suppose मैंने यहाँ पर रिख दिया, Delhi 1824, right, तो आप कुछ भी लिख सकते हो, campaign name, just एक वो identification होता ह है, कि आपका campaign किस चीज के लिए है, वो आपको बताना होता है, then campaign term, right, अब आप और थोड़ा से granular जाना चाहते हो, आप यह भी पता करना चाहते हो, कि यह किस keyword से traffic आया है, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर और अपने keywords या बाकी चीजे लिख सकते हो, ठीक है, again, यह अच multiple campaigns run करो, अलग-अलग, आप एक campaign के अंदर आपने multiple ads बनाई है, तो यहाँ पर अलग-अलग content, अलग-अलग keyword यूज कर सकते हो, यह identify करने के लिए, कि किस ad से traffic आ रहा है, ठीक है, आप देखो, यहाँ पर तीन चीजे mandatory थी, पहला था source, दूसरा था medium, तीसरा था campaign name, term और content is not that is not required, तो हम इसको ऐसे छोड़ सकते है, source, medium और campaign name हमें जरूर रखना है, और जैसे थोड़ा सा नीची आओगे, तो देखो, आपको यह URL दिख रहा है, बड़ा सा, तो यह URL आपको सीधे कर लेना है, copy, ठीक है, और उसके बाद जबी भी आप Google में कोई भी ad बनाओ, मतलब ह इसके अंदर मेरी add होगी कोई, ads and extension पर जाता हूँ, और say इसको edit करता हूँ, अब देखो, यह URL आ रहा है न, final URL, आप देख पारे हो, इसमें आप यह डालोगे, ठीक है, यह green आ रहा है, क्योंकि मैंने यह नहीं यूज किया, ठीक है, वो अब आप यहाँ डालोगे, अब हो इसको खोलेगा, यहाँ पर, तो देखो, इसमें क्या-क्या चीज़े आ रही है, source भी पता चल रहा है, medium भी पता चल रहा है, और campaign का नाम भी पता चल रहा है, तो यह सारी चीज़े, by default, आप अपने Google Analytics के अंदर, source and medium के अंदर देख सकते, right, believe me on this, यह करना बहुत-बहुत- मैं बताता हूँ, आपको इसकी ज़रो तो पड़ेगी, propose करो, आप बस एक traffic source से traffic भेज रहे हो, तब तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, आपको पता चल जाएगा कि सारे traffic एक जगह से आ रहा है, conversion वहीं से आ रही होगी, और आपको कोई problem नहीं होगी, but अगर आप traffic भेज रहे हो, multiple sources से, आप Google से भी भेज रहे हो, Facebook से भी भेज रहे हो, और भी बड़े जगह से भेज रहे हो, then आपको exact data नहीं मिल पाएगा, कि यह कौन सा traffic है, जो convert हुआ, कौन सा नहीं हुआ, जहना data सारा mismatch हो जाएगा, उस case में यह बहुत ही बहुत ही जरूरी है, कि आ आपको exact पता चल जाए, कि traffic कहां से आ रहा है, किस campaign से आ रहा है, किस keyword से आ रहा है, अगर आप जाड़ा granular होना चाहते हो, और आप सारी चीज़े वहाँ track कर सकते हो, right, तो for example, मैं एक दो आपको example भी दिखा देता हूँ, जो use हो रहा होगा, अगर लोग कोई कर रहे होंगे, तो मैं suppose करो यह try करता हूँ, in case यह अगर यह काम कर रहे हो, देखो, यह जो मैंने click किया है, यहाँ पर यह नहीं हो रहा है, यह जो आप link देख रहे हो, यहाँ पर यह URL है, और यह आ गया GCLID, GCLID is Google click identifier, right, तो जो भी आप Google search add run करते हो, उसमें यह by default लगा देता है, अब दे देखो, यह क्या आ रहा है, content is equal to content, source is equal to Google and campaign is equal to यह, मतलब यह लोग क्या यूज कर रहे है, यादे, आपको campaign बनाते हैं, हमने यह दिखा था, this one, tracking template, तो यह लोग tracking template यूज कर रहे है, हम मैंने आपको tracking template यूज करना सिखाया था, तो आप tracking template भी यूज कर सकते हो, अगर यह URL builder यूज कर रहे होते, तो GCL ID से पहले URL builder आता, URL builder इसके बाद आ जाता, right, बट यहाँ पे यूज नहीं कर रहे है, इसलिए आनी रहे है, हम एक दो और example देख लेते हैं, अगर use हो रहा हो, stay urban pro का देख लेते है, again देखो, यहाँ पे भी नहीं आ रहे है, यहाँ पे यह builder यूज नहीं कर रहे है, तो let's see, सुलेखा पे आ रहा हो अगर, सुलेखा पे भी UTM builder, URL builder यूज नहीं हो रहा, right, बट आप और देखोगे कहीं, keywords पे एक बर, यह grade up पे देख लेते हैं, maybe यहाँ यूज हो रहा है, अब देखो, यह ध्यान से देखो, grade up का, ऊपर देखो क्य search underscore courses, medium CPC, हाना, और आगे देखो, campaign is equal to JE main, हाना, देन आगे आगे आगे, GCLID, GCLID मैंने आपका बताया था, by default Google लगा देता है, clicks identify करने के लिए, बट उसके पहले यह जो use कर रहे है, that is UTM builder, right, और आपने सीख भी लिया कि आप UTM builder create कैसे कर सकते हो, और आप उसको use कैसे कर सक ठीक है जी, so make sure कि आप UTM builders use कर रहे हो, ताकि आपके पास और ज्यादा granular information, और ज्यादा अच्छी information आ सके, Google Analytics, ठीक है, thank you so much for watching.